दोस्तों इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं आप किस तरह से पीएनबी बैंक का स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे एक्सेल में या फिर पीडीएफ में। दोस्तों ये प्रोसेस आप मोबाइल में, लैपटॉप, डेस्कटॉप किसी में भी कर सकते हैं। तो गूगल पर सिंपली लिख देंगे पीएनबी। उसके बाद दोस्तों आप फर्स्ट वाला ऑप्शन देख सकते हैं PNB India dot in, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगा। वेबसाइट है दोस्तों PNB India dot in और ऊपर आप दोस्तों देख सकते हैं इंटरनेट बैंकिंग। तो इंटरनेट बैंकिंग में दो ऑप्शन आ रहे हैं, रिटेल इंटरनेट बैंकिंग और कॉर्पोरेट इंटरनेट बैंकिंग। रिटेल होता है दोस्तों इंडिविजुअल के लिए और कॉर्पोरेट इंटरनेट बैंकिंग होता है दोस्तों कंपनी के लिए। ठीक है, तो हम रिटेल का इस्तेमाल करने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना यूज़र आईडी डालना है, तो यहाँ पर मैं अपना यूज़र आईडी डाल देता हूँ। आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड एंटर करनी है, फिर आपको यहाँ पर कैप्चा डालना है, फिर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आपके सामने पंजाब नेशनल बैंक का ऑनलाइन बैंक ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों statement download करने के लिए आपको चले जाना है मैनेज अकाउंट में। मैनेज अकाउंट में आने के बाद अकाउंट समरी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको आपका अकाउंट नंबर दिखाई देगा और आपका नाम दिखाई देगा और यहाँ पर दोस्तों आपका अकाउंट बैलेंस दिखाई देगा। statement download करने के लिए आपको अकाउंट नंबर पर अपना माउस का कर्सर या फिर टच करना है, फिर डिटेल स्टेटमेंट के नाम से ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ट्रांजैक्शन डेट आपको सिलेक्ट कर लेना है, आपको कहाँ से कब तक स्टेटमेंट चाहिए। उसके बाद दोस्तों ट्रांजैक्शन पीरियड भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों जैसे current financial year, last one month, two month, आप ऐसे देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लास्ट टू मंथ देखना चाहता हूँ तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों सर्च पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका स्टेटमेंट यहाँ पर दिखाई देने लगेगा। जब आप नीचे आएंगे तो डाउनलोड डिटेल एज यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप चाहे तो पीडीएफ में डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों पीडीएफ में डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों एक्सेल में करना चाहते हैं तो एक्सेल में भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर आपने सीख लिया होगा किस तरह से आप पंजाब नेशनल बैंक का statement download कर सकते हैं।